Hyderabadi Reshmi Dum ka mutton बनाते हैं। मसालेदार, बहुत ही नर्म मुलायम ये मटन की बोटियां बनकर रेडी होती है। तो ये रेसिपी को हम बनाएंगे साढ़े सात सौ ग्राम Boneless Mutton के साथ। आप चाहें तो बोन्स के साथ भी मटन ले सकते हैं। दम के मटन के लिए मसाला निकालते हैं। इसके लिए लेंगे 10 से 12 बादाम, 3 इंच का Dried Coconut है, इसके मैंने छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए हैं। 10 से 12 लेंगे काजू, 10 है पिस्ता, 1 चम्मच लेंगे काली मिर्च, 2 चम्मच है धनिया, 1-2 इंच का है दालचीनी का टुकड़ा, ये पत्थर का फूल है, बस एक छोटा पीस ले लेते हैं। 2 है हरी इलायची, 1 है जावित्री का टुकड़ा, 1 चम्मच लेंगे काला जीरा, कच्चा पपीता है 2 इंच का, इसके पतले पतले टुकड़े काट कर ले लेंगे। मुट्ठी भर कर लेते हैं पुदीने के पत्ते, मुट्ठी भर कर लेंगे धनिया के पत्ते, लहसुन की कलियां हैं 10 से 12, 2 इंच का है अदरक का टुकड़ा, 5 से 6 है हरी मिर्च, 7 से 8 डाल लेते हैं लौंग। तो ये मसाले को निकाल कर हमने रेडी रख लिया है। अब इसे डाल देंगे ग्राइंडिंग जार में। थोड़ा सा पानी भी डाल लेते हैं। मसाला डालने के बाद इसे ग्राइंड कर लेंगे और इसका अच्छा सा एक पेस्ट बना लेते हैं। अब इस मसाले को हमें डाल देना है मटन के ऊपर। साथ ही इसके डाल देंगे आधा कप दही अच्छी तरह से फेंटा हुआ। 2 चम्मच इसमें डाल लेते हैं कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे हल्दी का पाउडर और नमक मटन के हिसाब का डाल लेते हैं। आधे नींबू का रस इसमें निचोड़ लेंगे। घी डाल लेते हैं इसमें 2 बड़े चम्मच भरकर और 2 मीडियम साइज की तली हुई प्याज है, इसे अच्छी तरह से हाथों से क्रश करके डाल देते हैं। तेल डाल लेते हैं 1/4 कप। प्याज को मैंने इसी में फ्राई किया हुआ है। अब अच्छी तरह से हमें सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। टाइम है अगर आपके पास तो मटन को मैरिनेट कर लीजिए 1 घंटे के लिए। पपीता हमने मटन में डाला हुआ है, बिना मैरिनेट किए भी आप इसे पका सकते हैं। मटन को हम पहले पका लेंगे हाई फ्लेम पर चलाते हुए ताकि मसालों का कच्चापन चला जाए। हाई फ्लेम पर मटन पर जब अच्छा सा उबाल आने लगे तब हम इसे फ्लेम पर से उतार लेंगे और एक तवा रख लेते हैं। अब तवे के ऊपर मटन का पतीला रख देंगे, इसे ढक देंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पर हमें इसे पकाना है करीब 45 मिनट के लिए ताकि मटन एकदम जूसी और सॉफ्ट बनकर रेडी हो। बीच-बीच में हम इसे चेक भी करते रहेंगे। मटन का अपना पानी छूटेगा, मसाले का पानी है, दही है, इतने पानी में मटन अच्छी तरह से पककर सॉफ्ट हो जाएगा। 40 से 45 मिनट बाद हम ढक्कन हटा लेंगे। मटन अच्छी तरह से पककर सॉफ्ट हो गया है। अगर मटन हड्डियों के साथ है तो इसे पकने में थोड़ा और ज़्यादा टाइम लग जाएगा। मसाले अच्छी तरह से पक चुके हैं, रोगन भी सारा ऊपर आ चुका है। अब इसमें थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते डाल देते हैं। अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। Hyderabadi Reshmi Dum ka mutton बनकर रेडी हो गया है। आप इसे तंदूरी रोटी, पराठा या नान के साथ सर्व कर लीजिए।